Ideal India TV, हर खबर बेफिक्र। Subscribe now.
और ऐसा भी नहीं है कि राहुल गांधी बिना माफी मांगे निकल जाएंगे। माफी तो उन्हें मांगना ही पड़ेगा, हम मंगवा के ही रहेंगे। मैं आपको याद दिलाऊं, इसी प्रकार से राहुल गांधी एरोगेंटली कह रहे थे 2019 में कि सुप्रीम कोर्ट में हम माफी नहीं मांगेंगे राफेल के केस में। कान पकड़ करके मौखिक रूप से माफी माफी मांगनी पड़ी। I am sorry, I regret. ये राहुल गांधी जी को हिंदुस्तान के सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट में कहना पड़ा और सुप्रीम कोर्ट के तत्कालीन सीजेआई उससे सेटिस्फाई नहीं हुए और उन्होंने कहा नहीं, केवल मौखिक रूप से कहने से कि I regret यह उचित नहीं होगा, आपको एक एफिडेविट सबमिट करके क्षमा याचना करनी होगी। और देश की राजनीति में राहुल गांधी वो नेता बने जिन्होंने लिखित रूप से एफिडेविट सबमिट करके सुप्रीम कोर्ट में कान पकड़ते हुए माफी मांगा कि मैंने झूठ बोला था, मैंने जनता के बीच में फरेब फैलाने की कोशिश की थी। जो राहुल गांधी जी ने लंदन में किया है बिल्कुल वही किया है। 2019 में सुप्रीम कोर्ट में माफी मांगना पड़ा था और आज पार्लियामेंट में सदन के पटल पे संसद में माफी मांगना पड़ेगा। आप सोच सकते हैं यह विषय कितना गंभीर है। लंदन में जाना और लंदन में कहना विश्व के एक बहुत बड़े भूखंड में जहां पहले डेमोक्रेसी होती थी, all of a sudden this democracy has ceased to exist. ये डेमोक्रेसी अब एग्जिस्ट नहीं करती है। और इसलिए जो विश्व की शक्तियां हैं, जो डेमोक्रेसी की पहरेदार हैं, तथाकथित डेमोक्रेसी के पहरेदार हैं, the so called protectors of democracy, Europe and United States of America, why are they oblivious? ये शांत क्यों है, ये चुप क्यों है? Why don't they protect the democracy in India? मतलब this is an open invitation. ये एक खुला निमंत्रण है कि आप आइए और भारतवर्ष के आंतरिक लोकतंत्र में आप आके घुसपैठ करिए और आप हमें नेता बनाइए। What is the difference between a Mani Shankar Aiyar and Rahul Gandhi? ये मणिशंकर अय्यर और राहुल गांधी में क्या डिफरेंस है? मणिशंकर अय्यर पाकिस्तान जाते हैं और पाकिस्तान में आह्वान करते हैं कि हमें मोदी को हटाना होगा, हमें इस सरकार को गिराना होगा, आइए पाकिस्तान और हम कांग्रेस पार्टी मिलके काम करेंगे। सलमान खुर्शीद बतौर विदेश मंत्री चाइना में जाके चाइना में जिस प्रकार से प्रस्तुतिकरण करते हैं, चाइना की वंदना करते हैं और भारत को कम आंक के आते हैं, वो अभी हमने देखा है। और आज राहुल गांधी लंदन में जाकर न्योता देकर आते हैं विदोष विदेशी ताकतों को कि आप आकर हमें बचाइए और राहुल गांधी को आगे बढ़ाइए। This is nothing short of what Mir Jafar did.
मीर जाफर ने जो किया था नवाब बनने के लिए, आप सबको पता होगा। मीर जाफर नवाब बनना चाहता था और नवाब बनने के लिए उसने ईस्ट इंडिया कंपनी की मदद ली थी। ईस्ट इंडिया कंपनी हिंदुस्तान में प्रवेश करके मीर जाफर के साथ खड़ी हुई और उसके बाद जो हुआ वो और आप और हम सब जानते हैं, अंग्रेजों का शासन। It would not be an aberration to say that Rahul Gandhi is the present day Mir Jafar of Indian polity. जो उन्होंने लंदन में किया है वो ठीक वही किया है। शहजादा नवाब बनना चाहता है और शहजादे ने ईस्ट इंडिया कंपनी की मदद मांगी है नवाब बनने के लिए कि तुम मुझे नवाब बनाओ, मैं तुम्हें 24 परगना भेंट करूंगा, मैं तुम्हें हिंदुस्तान का एक टुकड़ा भेंट करूंगा। मीर जाफर ने बंगाल में 24 परगना उसने भेंट किया था ईस्ट इंडिया कंपनी को और उसी 24 परगना के माध्यम से ईस्ट इंडिया कंपनी और अंग्रेजी हुकूमत हिंदुस्तान में प्रवेश करती है। History repeats itself. The present day Mir Jafar of Indian polity, Rahul Gandhi, has to apologize. Mir Jafar को माफी मांगनी ही पड़ेगी, इसका कोई दूसरा और विकल्प नहीं है। राहुल गांधी यहां तक गिर सकते हैं कि वो लंदन की भूमि में बैठ करके भारत के इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज को डीप स्टेट करार दे सकते हैं कि these are the deep states just as Pakistan has ISI. ठीक उसी प्रकार इंडिया में डीप स्टेट डेमोक्रेसी के ऊपर हमला कर रहा है। राहुल गांधी जो प्रेजेंट डे मीर जाफर है वो यहां तक गिर सकते हैं कि लंदन में बैठकर वो कह सकते हैं कि जो इंडियन इंस्टीट्यूशंस है जिसका रोल डेमोक्रेसी को प्रोटेक्ट करना है, चाहे वो मीडिया हो चाहे वो जुडिशियरी हो, ये आज कॉन्स्ट्रेंड है, ये आज उन्मुक्त नहीं है, मुक्त नहीं है। कमिटेड जुडिशियरी क्या होती थी ये आप इंदिरा जी के जीवनी में पढ़िए, किस प्रकार से आपातकाल के पश्चात और आपातकाल के दौरान जुडिशियरी के साथ खिलवाड़ कांग्रेस पार्टी ने किया था। What is committed judiciary, इसकी पूरी चैप्टर आज अवेलेबल है। It is a matter of research. Just because the Shahzada wants to become Nawab, शहजादे को नवाब बनना है, कांग्रेस पार्टी में आज लोकतंत्र शेष नहीं है। कांग्रेस पार्टी जनता जनार्दन, हिंदुस्तान के जनता जनार्दन के आशीर्वाद से शहजादे को नवाब नहीं बना सकती है। इसलिए दूसरे देशों में जाकर शहजादे प्लीड करते हैं कि मुझे नवाब बनना है, तुम मेरी मदद करो।
ये नहीं चलेगा शहजादा, ये नहीं चलेगा। आज आपको माफी मांगनी ही पड़ेगी। आपने कहा कि हमारी माइक्स ऑफ कर दी जाती है, democracy does not exist. Rahul ji आंकड़े लेके आए हैं आज। आज आप पार्लियामेंट आए, आपके आंकड़े जो भारतीय जनता पार्टी आज बता रही है, इन आंकड़ों पे गौर फरमाएं। अटेंडेंस शीट को देखें। राहुल जी का अटेंडेंस पार्लियामेंट में 52 परसेंटेज है, जबकि नेशनल एवरेज 79 प्रतिशत है। और स्टेट जहां से राहुल गांधी एमपी हैं, अर्थात केरल, केरल का औसत 84 परसेंटेज है। केरल के एमपी जो हैं वो 84 परसेंटेज पार्लियामेंट आते हैं, नेशनल एवरेज लगभग 80 प्रतिशत है और मात्र 52 परसेंटेज टाइम्स Rahul Gandhi parliament आते हैं। अधिकांश समय तो विदेश में ही रहते हैं। और आप कहते हैं कि हमारे माइक ऑफ कर देते हैं। आपका अटेंडेंस ऑफ है साहब, माइक तो ऑन है। दूसरा आंकड़ा, participation in debates. Democracy, debates and discussion, they are the pillars of Indian constitution. अगर डेमोक्रेसी में डिबेट नहीं होगा, डिस्कशन नहीं होगा, तो डेमोक्रेसी का कोई मतलब नहीं है, कोई मायने नहीं है। डेमोक्रेसी की आत्मा डिबेट होती है और राहुल गांधी ने मात्र छह डिबेट्स में पार्टिसिपेट किया है अब तक इस सेशन में। इस सेशन में मतलब 2019 से। नेशनल एवरेज 41 का है और स्टेट एवरेज 68.2। केरल से जहां से वो एमपी है वायनाड, उस स्टेट का एवरेज 68.2 परसेंटेज है। कितने सवाल राहुल गांधी जी ने पूछे हैं? सवाल तो आप विदेश की भूमि में पूछते हैं, पार्लियामेंट में कितने सवाल पूछे हैं? राहुल गांधी ने 2019 से 2023 तक मात्र 92, बयानबे सवाल पूछे हैं, जबकि नेशनल एवरेज एक सौ तिरसठ, 163 की है और स्टेट एवरेज केरल का एवरेज 216, 216 की है। आप सवाल पूछते नहीं है because you don't have questions. एक ही टेप रिकॉर्डर है आपके पास, वही हर जगह चलाते हैं। आप डिबेट में, डिस्कशन में भाग लेते नहीं है because you have nothing to debate. You don't participate in the parliament. आपकी अटेंडेंस यहां सबसे कम है because you feel that unfortunately, quote unquote, unfortunately you are a member of parliament. वो तो एक बगल में जयराम रमेश बैठे रहते हैं जो कान में बोलते रहते हैं, वरना उनके मुख से तो सच निकल ही गया था कि unfortunately I am a member of parliament, fortunately I love travelling. Fortunately वो एक फॉरेन कंट्री के टूरिस्ट के रूप में देखे जाते हैं। उनको अगर बोला जाए कि सबसे बड़ा फॉर्च्यून क्या है, तो सबसे बड़ा फॉर्च्यून वो कहेंगे हिंदुस्तान के विरोध में विदेश में बोलना, ये सबसे बड़ा फॉर्च्यून है। And unfortunately I am a member of parliament. तो स्वाभाविक रूप से ये आंकड़े राहुल गांधी जी के हैं और विदेश की भूमि में जाकर मीर जाफर के काम करने वाले शहजादे राहुल गांधी जी से We don't request, not as BJP, but Hindustan के एक साधारण जनता के रूप में ये आदेश देते हैं, ये डिमांड करते हैं कि you have to apologise, आपको माफी मांगना ही चाहिए और मांगना ही पड़ेगा, क्योंकि आपने हिंदुस्तान को अपमानित किया है, हिंदुस्तान को बदनाम करने का काम किया है और ये अधिकार आपको हिंदुस्तान की जनता ने नहीं दिया है। धन्यवाद। कोई सवाल हो तो अवश्य पूछें।
संबित जी, कांग्रेस पार्टी पहले पहले तो ये कह रही है कि राहुल गांधी माफी नहीं मांगे। कल वो कर्नाटक और वायनाड के दौरे पर थे। उन्होंने कहा कि बीजेपी और आरएसएस के लोग मुझे डराना चाहते हैं, मैं डरने वाला नहीं हूं क्योंकि मैं सच के लिए लड़ रहा हूं, माफी नहीं मांगेंगे वो।
ये स्वाभाविक रूप से उनको लगता है कि ये नॉर्मल है, हिंदुस्तान के विरोध में विदेश की भूमि में बोलना। जो व्यक्ति जाके हिंदुस्तान के विरोध में पहले कश्मीर के खिलाफ बोल चुका हो विदेश की भूमि में और देश की भूमि में, और याद करिए राहुल गांधी जी के कश्मीर के स्टेटमेंट को पाकिस्तान ने यूनाइटेड नेशन में डोसियर के रूप में इस्तेमाल किया था। किस प्रकार से राहुल गांधी के स्टेटमेंट को पाकिस्तान ने अपने पहले सेंटेंस में कोट किया था और यूएन में डोसियर दिया था कि देखिए जो पाकिस्तान बोल रही है सच बोल रही है भारत के लिए, क्योंकि राहुल गांधी कह रहे हैं कि वहां पर लोकतंत्र नहीं। तो उस व्यक्ति से आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? Are you expecting that he would like to apologise? उनके लिए तो ये बहुत ही नॉर्मल फिनोमिना है विदेश में जाकर देश के खिलाफ बोलना।
Ideal India TV, हर खबर बेफिक्र। Subscribe now.